कि शराबबंदी विफल है, शराब की बिक्री धड़ल्ले से हो रही है और शराब आ रहे हैं बाहर से, लेकिन ये बिहार सरकार कुछ नहीं कर रही है। इसको अब काम से मतलब नहीं है, बिहार की जनता के दुख दर्द से मतलब नहीं है, सत्ता चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे news 24, मैं हूं आपके साथ रिया सुमन। देखिए, इस वक्त भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में हमारे साथ भारतीय जनता प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल जी हैं। प्रेम रंजन जी, एक तरफ नीतीश कुमार जी बोलते हैं कि बिहार में शराबबंदी है, दूसरे तरफ उन्हीं के मंत्री जो है सुनील कुमार मद्य निषेध विभाग में जो कह रहे हैं कि जहरीली शराब पकड़ी जा रही है, जहरीली शराब से लोगों की मौतें हो जा रही है। आखिर जब शराब बंद है तो ये शराब की जो शराब से जो मौतें हो रही वो कहाँ से हो रही है?
ये तो पहले से हम लोग कहते आ रहे हैं कि शराबबंदी विफल है, फेल है, वायदे जितने बड़े कर लें लेकिन वो जमीन पर नजर नहीं आ रहा है। लगातार शराब लोग पी रहे हैं, शराब की बिक्री धड़ल्ले से हो रही है और शराब आ रहे हैं बाहर से, ट्रकों में भर के आ रहे हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में आ रहे हैं। आखिर नहीं आ रहे हैं बाहर से तो कहां से पकड़े जा रहे हैं? तो मुझे लगता है कि सरकार के नाक के नीचे और सरकार में बैठे लोगों की मिली भगत से ये सारा कारोबार चल रहा है। माफिया सक्रिय है, माफिया अपना काम कर रहे हैं और उसमें सरकार में बैठे चाहे प्रशासनिक पदाधिकारी हो या अन्य लोग हो, वो सब मिल कर करके इस गोरख धंधे को कर रहे हैं।
दूसरी तरफ श्रवण कुमार जो ग्रामीण विकास मंत्री है, जो एक तरफ घर देने की बात कर रहे हैं, लोग आम जो गरीब लोग हैं उनको घर देने की बात कर रहे हैं और दूसरे तरफ रातों रात झोपड़पट्टी हटा दे रहे हैं जो झोपड़पट्टी में रहते हैं और उनको कहते हैं कि पूरे पटना को स्वच्छ बना रहे हैं। तो जब ऐसे लोगों पे आप अत्याचार कर रहे हैं, अतिक्रमण हटाओ, रातों रात कितने घर बर्बाद कर देते हैं आप।
ये सबको पक्का मकान देने की योजना और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बनाया है, उसके लिए पैसे की कमी नहीं है। आप जितनी आवश्यकता हो वो लीजिए, जो उसके लिए आवश्यक है, जरूरी है, लेकिन आप जो है से उन लोगों को नहीं दे रहे हैं जो झोपड़ियों में रह रहे हैं। आप चिन्हित कीजिए और उन चिन्हित कर करके मकान बनाइए, उसके लिए जमीन तो उपलब्ध कराना पड़ेगा ना, जगह दे कर कर करके, और पैसे की कमी नहीं है। प्रधानमंत्री आवास योजना और पूरी व्यवस्थाओं के साथ दिया जा रहा है। जब पक्का मकान दिया जा रहा है सरकार के द्वारा तो उसमें गैस का कनेक्शन भी और बिजली का कनेक्शन भी दिया जा रहा है, उसमें शौचालय भी दिया जा रहा है, नल की भी व्यवस्था की जा रही है। ये सब केंद्र के द्वारा, प्रधानमंत्री के द्वारा कराया जा रहा है। तो ये सरकार क्या कर रही है? केवल वायदे, केवल जो है से ढकोसले काम, हाथ पर हाथ धर के बैठे रहना, पैसा का उपयोग नहीं करना, केंद्र से आई राशि को लौटा देना, उसको लग रहा है कि अगर ये काम हो जाएगा तो ये मोदी का गुणगान होगा। लोग जो है से चर्चा करेंगे कि मोदी के कारण हुआ है। इस कारण से व्यवस्थाएं रहने के बावजूद, पैसे रहने के बावजूद, केंद्र से आवंटन के बावजूद ये लोग उसका उपयोग कर नहीं रहे और उन लोगों को पक्के मकान नहीं दे रहे और उनको बेघर कर रहे हैं।
गिरिराज सिंह का बयान आया है कि हम तो घर दे रहे हैं लेकिन लोग घर नहीं बना पा रहे।
यह सरकार का काम है, राज्य सरकार का। राशि तो केंद्र से आती है, स्वीकृति होती है, जो उपयुक्त व्यक्ति है उसका चयन कर करके आप दीजिए सूची, और उसके लिए आपको करना है कि वो राशि का उपयोग सही तरीके से और सही जगह पर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये मॉनिटरिंग का काम। लेकिन ये बिहार सरकार कुछ नहीं कर रही है, इसको अब काम से मतलब नहीं है, बिहार की जनता के दुख दर्द से मतलब नहीं है। सत्ता चाहिए, कुर्सी चाहिए। जिन लोगों के साथ ये सरकार है, काम कर रही है, उनको जनता से कोई मतलब रहा है क्या? पहले भी जनता त्राहिमाम करती रहती है और जनता के पैसे को लूटती रही है। इसी में तो जेल गए हैं उनके नेता और जांच चल रही है, कई सारी संपत्ति अर्जित की अवैध तरीके से, उसका जो ऐसे चल रहा है। तो आप बता दीजिए, भ्रष्टाचार के पूरी तरह से जो है वो आकंठ में डूबे हुए रहे। आज भी वही हो रहा है, आज भी वही काम हो रहा है। और नीतीश कुमार की सरकार, नीतीश कुमार पूरी तरह से आंख बंद कर करके धृतराष्ट्र की तरह देख रहे हैं सब कुछ सामने। इनका लगता है कि कुछ बस ही नहीं चल रहा है, सब कुछ जो है से उसके अधीन कर दिए हैं। वही भ्रष्टाचारी जंगल राज वाला सरकार जो घोटालों में लिप्त था, अपराधी, माफिया, उन सब के हत्या, डकैती, लूट की घटनाओं को अंजाम देने वाला, संरक्षण देने वाला, वही सरकार आज जो है से फिर से हावी हो चुकी है।
जाप सुप्रीमो पप्पू यादव आज धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। उनका कहना है कि बीजेपी वाले बृजभूषण की गिरफ्तारी करवाए, नहीं तो फिर लगातार धरना प्रदर्शन करते रहेंगे।
ये लोग पर्दे के पीछे से मोहरा बना रहे खिलाड़ियों को। खिलाड़ी जाकर करके हमारे मंत्री अनुराग ठाकुर से पूरी तरह से मिल लिए और मिल कर करके संतुष्ट हो गए। और उसके बाद अब जो है से जो बातें हुई है उस आधार पर काम होगा। वो कुश्ती संघ का चुनाव भी होगा, जिन पर अगर आरोप है, कानून अपना काम कर रहा है, जांच हो रही है, जांच में दोषी पाए जाएंगे तो उन पर कार्रवाई होगा। यह आश्वासन भी मिल चुका है। ये लोग क्यों टरटरा रहे हैं, इनको क्या मतलब है? ये लोग झूठे मूठे खिलाड़ियों को मोहरा बना करके सरकार पर हमला करना, यही काम रह गया है, और तो कुछ मिलता नहीं है इनको।
देखिए, ये थे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि जिस तरह से खिलाड़ियों को मोहरा बनाकर उनको बहला फुसला कर उनको उलझाया जा रहा है, उनको उत्साह जा रहा है केंद्र सरकार पे इल्जाम लगाने के लिए, हमला बोलने के लिए। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहे। अगर इस वीडियो को Facebook पेज पे देख रहे हैं तो लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। कैमरा पर्सन शशि मरिया, पटना। धन्यवाद।